Hello dosto, tech laundry YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का मेरा टॉपिक है YouTube में upload video को कैसे edit करें, how to edit a YouTube video after upload, how to blur a YouTube video after upload. इन सारे टॉपिक्स को आज मैं कवर करूंगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना इंपॉर्टेंट जानकारी से आप महरूम रह जाएंगे, वंचित रह जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपना youtube ओपन करेंगे और एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेंगे। YouTube स्टूडियो में आ जाइएगा, कंटेंट में आइएगा। उसके बाद यहाँ से मान लीजिए इस वीडियो को मैं लेता हूँ, तो इसके लिए पेंसिल पे क्लिक करेंगे। लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ पे एडिटर का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए ट्रिम एंड कट का ऑप्शन दिया हुआ है। सपोज that आपको कोई वीडियो कट करना है, बीच से हटाना है, उसको edit करना है, तो उसके लिए ये ऑप्शन काम में आता है। सबसे पहले ट्रिम एंड कट में क्लिक करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह से वीडियो को trim किया जाता है। इसमें क्लिक करेंगे। मान लीजिए आपको वीडियो यहाँ से शुरू से स्टार्टिंग से ही कुछ हिस्सा आपको काटना है, तो यहाँ पर आपका ये लाइन जो है ये वाला, जहाँ से आपको काटना है उसको वहाँ पे रख के एक बार क्लिक कर देंगे तो वहाँ पे वो स्टे हो जाएगा। तो मुझे शुरू से काटना है तो यहाँ पे रहने देते हैं। न्यू कट लगाएंगे। ये देखिए ये रेड वाला ऑप्शन आ गया। तो मान लीजिए आपको वीडियो स्टार्टिंग से लेकर यहाँ तक 45 सेकंड तक काटना है, तो ये हो गया हमारा, सेलेक्ट हो गया ये एरिया टोटल। ये देखिए ओके का जो साइन है इस पे ओके करेंगे, ये हमारा कट लग गया है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कट वन। इसको अब ऊपर में देखिए यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, सेव का ऑप्शन पे आप क्लिक करते ही आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और कुछ देर के बाद वीडियो कट के सेव हो जाएगा। चलिए प्रीव्यू देखते हैं। 45 सेकंड के बाद से वीडियो स्टार्ट होगा। प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे,
गैलरी पे जाते हैं,
देखिए
गैलरी कैनवा पे बंदे का फोटो लेते हैं।
यहाँ पे टाइमर देखिए 45 सेकंड के बाद से स्टार्ट हुआ।
अब ये देखिए ये क्रॉप होकर इतना।
तो अब आपको बात समझ में आ गई होगी। चलिए इसको हम हटा देते हैं, डिलीट करेंगे, डिलीट कट पे क्लिक करेंगे, हमारे कट डिलीट हो गया। अब एक चीज़ यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, सपोज that ये तो आपको स्टार्टिंग से वीडियो कट करना हो, कहीं आपको बीच से वीडियो अगर कट करना हो तो इसी तरह से यहाँ पे लाकर लाइन को रखेंगे और एक बार क्लिक कर देंगे, ये हो जाएगा। उसके बाद न्यू कट पे क्लिक करेंगे, फिर वो वाला ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए उसके जहाँ तक आपको कट करना है ऐसे करके ओके कर देंगे, कट लग जाएगा और सेव कर देंगे।
कैंसिल कर देते हैं। चलिए अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे समझाता हूँ जो अक्सर प्रॉब्लम होता है trim करने में बहुत सारे लोगों को। मतलब वीडियो का जो अंत है वहाँ से आपको कुछ वीडियो कट करना है। मान लीजिए यहाँ पर से हमको वीडियो लेना है, यहाँ पे लाइन को रख के क्लिक कर देंगे और न्यू कट लगाएंगे। न्यू कट लगाया और उसके बाद ये देखिए ये लाइन जो है जब तक यहाँ है तब तो ठीक है, लेकिन जैसे आप इसको ला मान लीजिए आपको लास्ट तक वीडियो को काट देना है तो इसको जैसे आप लास्ट करेंगे छोड़ेंगे तो यहाँ ऊपर में देखिए एक प्रॉब्लम आ जाएगा, element must be visible for at least 5 seconds, ये ऑप्शन आ जाएगा। अगर यहाँ पर आप ओके करते हैं तो सेव का ऑप्शन देखिए आपका हाईलाइट नहीं होगा और ये वीडियो आपका trim नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब तक आप ये हटाएंगे नहीं तब तक यहाँ सेव का ऑप्शन नहीं आएगा। चलिए इसको डिलीट करते हैं, डिलीट कट। अब सवाल उठता है कि उसको हम हटाएंगे कैसे, तो चलिए अब आपको दिखाते हैं। बैक जाएंगे यहाँ से, तो एलिमेंट को हटाने के लिए एलिमेंट आपका जो होता है वो होता है एंड स्क्रीन और इन्फो कार्ड्स। ये दोनों अगर आप अपना वीडियो में लगाए होंगे जो लास्ट में आता है या बीच में ये कार्ड आता है, इस दोनों का आपको डिलीट करना होगा। तो यहीं से ये दोनों डिलीट हो जाएंगे। एडिट पे क्लिक करेंगे, यहाँ देखिए डिलीट का ऑप्शन है। मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है एक वीडियो, प्लेलिस्ट और लोगो सब्सक्राइबर वाला। तो यहाँ से डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, डिलीट हो गया। देखिए लोगो हमारा यहाँ डिलीट हो गया। फिर से डिलीट पे क्लिक करेंगे, देखिए वहाँ से वीडियो डिलीट हो गया। फिर से डिलीट पे क्लिक करेंगे, ये देखिए हमारा टोटल डिलीट हो गया। अब इसको यहाँ सेव कर देंगे, सेव कर देंगे उसके बाद हम कट लगाएंगे तो वहाँ से ये जो ऑप्शन है element must be visible ये हट जाएगा। तो इसको हम डिस्कार्ड कर देते हैं क्योंकि मुझे कोई चेंज इसमें नहीं करना है। ये तो हो गया trim एंड कट की बात, आपको समझ में आ गई होगी किस तरह से वीडियो को trim और कट किया जाता है। अब आ जाते हैं ब्लर पे। ब्लर पे क्लिक करेंगे, देखिए ब्लर पे दो ऑप्शन आता है, एक फेस ब्लर, एक कस्टम ब्लर। तो मान लीजिए कि आपकी वीडियो में कुछ फेसेस ऐसे हैं जिसको आपको ब्लर करना है, तो यहाँ पे आप फेस ब्लर पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक प्रोसेस होके सर्च करके जितने भी फेस होंगे उसको डिटेक्ट करके यहाँ पे ब्लर करके दे देगा और आपको सेलेक्ट करना है। इसमें थोड़ा टाइम लगता है। ये देखिए मेरे इस वीडियो में दो फेसेस मैंने यूज़ किए हैं, एक फ़ोटो इनका यूज़ किया, एक वीडियो पे ये फेस आ रहा है। तो अब आपको अगर मान लीजिए दोनों फेस को ब्लर करना है तो सेलेक्ट ऑल कर देंगे, और किसी एक को आपको ब्लर करना है तो उसको सेलेक्ट करना है। मान लीजिए इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ नीचे से देखिए अप्लाई का ऑप्शन है, इसमें अप्लाई कर देंगे तो ये मेरा फेस ब्लर हो जाएगा। तो मुझे ये करना नहीं है तो इसको कैंसिल कर दे, तो ये बस मैंने समझाने के लिए आपको बता दिया है। चलिए अब कस्टम ब्लर आपको दिखाते हैं। तो इसके लिए ब्लर पे क्लिक करेंगे, कस्टम ब्लर सेलेक्ट करेंगे।
ये देखिए हमारा आ गया। यहाँ पे देखिए एक ब्लर का बॉक्स आ गया है और यहाँ पे कुछ ऑप्शन शो कर रहे हैं। तो ऑप्शन में देखिए क्या है, रेक्टेंगल, ओवल। मेरा रेक्टेंगल बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है, सबका रेक्टेंगल ही रहता है। तो रेक्टेंगल में इस तरह से बॉक्स आ जाएगा, लेकिन अगर आप ओवल लेंगे तो इस तरह से गोल हो जाएगा। ये देखिए ब्लर का गोल ऑप्शन है, है ना, यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, देख लीजिए। अब आपको मैं बताता हूँ ये ब्लर किस काम आता है और आपको ये क्यों ज़रूरत पड़ सकता है। तो ये कभी-कभी आप कोई video edit करते हो, जैसे मान लीजिए काइन मास्टर से आप edit करते हो तो उसमें वाटर मार्क रहता है, अगर आप प्रो वर्जन यूज़ नहीं करते हो यहाँ साइड में, तो यहाँ से आप video upload करने के बाद आप इसको ब्लर कर सकते हो, तो वो काइन मास्टर का लोगो जो है हाइड हो जाएगा। ठीक है, मैं रेक्टेंगल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब बताते हैं, जैसे मान लीजिए आपने कोई video बनाया, उसमें कोई ऐसा मतलब नंबर छूट गया हो, मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी जिसको आपको ब्लर करना था लेकिन आप भूल गए, और उस चीज़ को हटाने के बजाय पूरा video ही डिलीट कर देते हैं। तो उस चीज़ से बचने के लिए आपको video डिलीट ना करना पड़े, खज-, सिर्फ कुछ हिस्सा आपको ब्लर कर देना है, तो इसके लिए ये ब्लर वाला ऑप्शन यूज़ करते हैं। कभी किसी का फ़ोटो भी मान लीजिए आ गया हो तो उस फ़ोटो को ब्लर करना है, छिपाना है, इस तरह से। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ और आपको दिखाई दे रहा है, दो ऑप्शन, ट्रैक ऑब्जेक्ट और fix blur option. Track object क्या होता है, मान लीजिए कि आप कोई video आपने लिया है और उस video में कोई लड़की है और उसका video है और वो चल रही है, लेकिन आपको उसका जो है चेहरा को हाइड करना है, ब्लर करना है। तो मैंने पहले बताया था वहाँ से फेस वाला ब्लर से ब्लर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से आप उसको भी ब्लर कर सकते हैं, क्योंकि वो अगर जैसे हिल रहा है, अगर एलिमेंट आपका जैसे हिल रहा है, मान लीजिए लड़की है तो चल रही है, इधर उधर जा रही है तो एक गति में है, या फिर मान लीजिए कोई एलिमेंट ऐसा है जो वो मूव कर रहा है, तो वहाँ पर आप ट्रैक ऑब्जेक्ट लेंगे तो क्या है, ये ब्लर वाला ऑप्शन भी जो है उस एलिमेंट के साथ साथ मूव करेगा, जिधर जिधर वो जाएगा ये भी ऐसे हिलेगा, फिक्स नहीं रहेगा। चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके ही दिखा देता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसे रख दिया है और इसको यहाँ पे से इसको हम कुछ लंबा खींच लेंगे ताकि कुछ दूरी तक ये शो हो। ये हो गया। चलिए अब हम video को प्ले करते हैं।
Hello and very most welcome on my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राजा। मैं आज आपको व्हाट्सएप।
ये देख लिया आपने, वो आ गया। तो मेरा ये चल के ये लिखा हुआ आया है, इसको अब मैं ऐसे यहाँ से खींच के यहाँ तक।
और इसको यहाँ से खींच के यहाँ तक लंबा कर देता हूँ और वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। अब प्ले करते हैं।
Hello and very most welcome on my YouTube channel.
ये देखिए जिस तरह से वो एलिमेंट घसा करा उसी तरह से ये भी मूव हो रहा है।
दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राजा। मैं आज आपको व्हाट्सएप पर बिना क्रॉप किए।
तो आप समझ गए होंगे ट्रैक ऑब्जेक्ट का क्या काम है। अब आते हैं फिक्स ब्लर पोजीशन पे। इसको जब आप सेलेक्ट करोगे तो ये कुछ भी मूव नहीं होगा, ये इसी तरह से अपनी जगह पे खड़ा रहेगा। तो मुझे मान लीजिए यहाँ स्टार्टिंग से लेकर 14 सेकंड तक वीडियो को ब्लर करना है। यहाँ से मैं चेक कर लूँगा ये कितना सेकंड तक, 12 सेकंड तक मुझे ब्लर करना है। तो इसको और मैं ब्लू वाली पट्टी को खींच के यहाँ तक ले आऊँगा। बस इतना एरिया मुझे ब्लर करना है। इसको एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ से देखिए इसको थोड़ा सा ऐसे नीचे ऐसे खींच के ऐसे कर लेंगे। इसको नीचे वाला ऑप्शन को जब आप सेलेक्ट करना चाहोगे तो ये सेलेक्ट नहीं होगा, पता नहीं क्यों नहीं होता है। अगर आप लोग कोई जानते हो तो मुझे comment करके बताना ये किस तरह से सेलेक्ट होता है। मैंने तो ट्राई कर लिया, नहीं होता है। तो इसका, इसके लिए क्या करते हैं कि मान लीजिए मुझे इसे छोटा करना है तो ऊपर से छोटा करके और पोजीशन इसका ऊपर नीचे चेंज कर देंगे। ये मेरा हो गया। चलिए अब फिर से एक बार वीडियो को हम प्ले करके प्रीव्यू देख लेते हैं।
Hello and very most welcome on my YouTube channel.
ये देखिए ऊपर का कुछ हिस्सा दिख रहा है, तो फिर से इसको एडजस्ट करेंगे।
दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राजा।
इसको नीचे से थोड़ा, हाँ यहाँ ले आएंगे और इसको थोड़ा सा खींच के यहाँ भी रेड रेड दिख रहा है, लंबा कर देंगे। अब शायद हो जाना चाहिए पूरी तरह से एडजस्ट। प्ले करेंगे, ये ये पूरी तरह से मेरा छिप गया है।
Hello and very most welcome on my YouTube channel. दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राजा।
तो इस तरह से आप ब्लर ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो दोस्तों।
मैं आज आपको ये मेरा नया चैनल है और ये मेरा पहला वीडियो है, तो प्लीज़ भाई को सपोर्ट कीजिए और चैनल।
ओके गाइस, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।